दोस्तों क्लास सेवन्त महाराश टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टर नुम्बर सेकेंड मुल्टिप्लिकेशन एंड डिविजिन ऑफ इंटीजर्स उसके पहले इंटीजर्स क्या होते हैं वो हमें देखना है और इंटीजर्स के पहले हमें नेचरल नुम्बर से और ओल नुम्बर से क्या होते हैं वो देखना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी का उन्रत है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ओर बल ऐायक ऑन प्रेस करें जिससे के आने वाले वीडियों का जोज करिकेशिन आपको मिल चाए काउंटिंग के लिए नमबर्स हम काउंट किरेबद करने के लिए यूज करते हैं 1.2 1.3 3.7 एहसे नमबर समप्म के लिए करते हैं तो 123 तूब इंफिनिटी यह जो ब्रह कतम नहीं होते हैं शुम नेजह लिए इन से वह प्यट लेता है नवन इनसे हम घठानि SEA ओम죠 जिरो हम एड़ करें, इसमें एक जिरो प्लस किया जाए, मतलब जिरो से जिरो, 1, 2, 3, अब ये जो नमबर होते हैं, उन्हें हम all numbers कहते हैं, मतलब, counting numbers with 0, together are called all numbers, उसके बात होते हैं, integers, तो integers कहोते हैं, जितने भी natural numbers हैं, वो से भी numbers, नेचरल नंबर्स 1,2,3,4, up to infinity, 0 और जो नेचरल नंबर्स हैं उनके निगेटिव नंबर्स, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, अब यह सब नंबर्स होते हैं, माइनस 3, माइनस 4, up to minus infinity तक और यह प्लस infinity तक चले जाते हैं, तो इन सभी नंबर्स को हम integers कहते हैं, अब यह जो integers हैं, उनकी addition, subtraction, multiplication और division यह रूल यहाँ पर आते हैं, तो अब हमें rules for addition और subtraction लेने हैं, तो addition और subtraction की rule अलग हैं, multiplication, division की rule अलग हैं, इन दोनों को अलग-अलग आपको समझ कर लेना है, पहले addition, subtraction की rule समझो, फिर उसके बाद में multiplication, division की rule समझो, addition, subtraction की कुछ example पहले solve करो, फिर उसके बाद multiplication, division की example solve करो, अब addition, subtraction की जो examples हैं, उसके पहले हमें rule जो है, वो simple last answer rule है, addition, subtraction के लिए, अगर दो number का sign same sign है तो हमें addition जो है वो operation perform करना है अगर different sign है दोनों का different sign मतलब क्या होगा 1 plus 1 minus same sign plus plus minus तो हमें subtraction करना है और जो result आएगा जो result मतलब addition है subtraction जो भी answer आएगा उसे हमें greater number का greater number जो होता है उसका sign हमें लिखना है उस answer को तो उसके लिए हम 4 example यहाँ पे लेंगे first example देखिए 3 plus 7 अब यह 3 plus 7 simple addition है तो इसे हम addition क्यों करते हैं देखिए rule क्या है same sign है तो हमें addition करना है अब 3 का sign कुछ नहीं होता मतलब इसके आगे plus होता है और 7 का sign भी plus होता है तो plus 3 plus 7 इन दोनों के हमें addition करने है 7 plus 3 10 और greater number 7 और 3 में से greater number 7 है तो 7 का sign plus तो इसको हमें plus sign देना है मतलब plus sign लिखने की जरूरत नहीं है minus 3 minus 7 अब देखिए दोनों का sign same है तो हमें फिर addition करने है 7 plus 3 10 greater number 7 उसका sign minus minus 10 रहेगा अब यह जो रूल है देखिए addition subtraction के लिए ही है जहां पर multiplication ना हो और expression दिया गया हो numbers में तब हमें यह रूल जो है वो इस करना है अब देखिए minus 3 plus 7 अलग अलग sign है एक minus 1 plus different sign तो हमें subtraction करना है subtraction करना है मतलब greater number से smaller number को minus करना है 7 से 3 को minus करो 4 और जो भी result आएगा result 4 आगया greater number का sign 3 और 7 में greater number 7 7 का sign plus plus लिखने की जुरत नहीं है तो यह plus 4 आएगा अब plus 3 minus 7 देखिए 7 different sign है plus minus अलग अलग sign तो 7 से 3 को subtract करो 4 आता है और 7 जो greater number है उसका sign हमें minus sign लिखना है तो यह rule हो गए addition और subtraction के लिए तो इसी rule से कुछ example जो हैं वो 10 पंदरा अलग अलग लेकर आप स्वाल करिए एक 10 पंदरा बार फिर उसके बाद multiplication और division के rule हम लेगी multiplication of integers अभी जो integers होते हैं उनके multiplication करने के लिए उनका जो sign होता है मतलब integer plus भी हो सकते है minus भी हो सकते है अभी अभी हमने देखा है तो अलग-अलग sign है यह same sign है तब multiplication करते हैं same sign है तो minus into minus plus into plus same sign उनका multiplication plus आता है और different sign है तो multiplication minus आता है देखिए plus into plus plus का plus के साथ multiplication plus minus into minus plus और plus into minus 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 into plus minus अब देखिए यह rule जो है वो multiplication के लिए हमें यूज करना है multiplication करते समय number का multiplication उसके साथ उनके sign का भी multiplication करना है और इस rule को addition और subtraction के rule के साथ combine नहीं करना है मतलब दोनों का sign same है minus minus तो जो addition आएगी या multiplication आएगा उसको हम sign plus देंगे लेकिन addition करते समय है दोनों को sign minus ही होगा प्लस नहीं होगा multiplication के वक्त प्लस होगा addition के वक्त minus sign होगा हम addition करेंगे लेकिन उनके जो sign होगा हो जो minus होगा अब इसके हम कुछ examples लेंगे अब देखिए यहां पर हमने multiplication के example solve करना है तो 7 into 3 21 simple multiplication हम कर सकते हैं अब देखिए 21 का sign प्लस आता है यहां पर क्यों आता है क्योंकि 7 का sign प्लस है 3 का भी sign प्लस है तो प्लस इंटू प्लस प्लस ही आता है तो यहां पर सब्सक्राइब नहीं मतलब प्लस जो फर्स टूल हमने multiplication के लिए लिया है वह minus 3 into minus 7 अब देखिए यहां पर minus 3 minus 7 यहां पर multiplication का sign नहीं है इसलिए हमने addition subtraction का rule उज़ किया है अब यहां पर इन दोनों के बीच में multiplication का sign है तो हमें multiplication का rule उज़ करना है multiplication का rule है minus into minus प्लस आता है तो हमें सबसे पहले sign का multiplication करना है यहां पर तो minus into minus sign प्लस होगा 7 into 3 यह number का फिर multiplication 7 into 3 21 अब यहां पर देखिए फिर multiplication है तो minus into plus minus 7 into 3 21 अलग-अलग sign है तो जो भी result है उसको minus sign देना है तो plus into minus minus 7 into 3 21 multiplication के लिए लिए rule तो ऐसे भी आप एक 10 15 कुष्ण स्वाल करें फिर आपको जो है वह वो डिविजन असानी से आजाएगा अब हमें डिविजन के रूल लेना है तो डिविजन के रूल हम शायदा नेक्स्ट प्रेक्टिस इट में लेंगे तो प्रेक्टिस इट पहले स्वाल करेंगे प्रेक्टिस इट देखिए क्षेन नूमबर 1 मल्टिप्ला उसमें 1 है माइनस 5 इंटू माइनस 7 अब जब मल्टिप्लिकेशन है तो हमें मल्टिप्लिकेशन और मतलब मल्टिप्लिकेशन के रूल यहाँ पर देखना है दिखे, plus into plus plus, minus into minus plus, plus into minus minus, minus into plus minus same sign है, plus plus minus minus, तो multiplication को plus sign देना है और अलग-अलग, plus minus minus plus, तो हमें जो भी result आएगा, उसे minus sign देना है तो यहाँ पे दिखे, minus into minus plus होता है, same sign, तो 7 into 5, 35, plus 35 minus into plus, अलग-अलग sign, तो result को minus sign है, 9 into 6 54, plus into minus, minus, 9 into 4, 9 into 4, 36, plus into minus, अलग-अलग sign, multiply करना है multiply, अलग-अलग sign, plus into minus, minus हैगा, 8 into 7, 56, minus into minus, plus same sign है, तो multiplication plus, 124 into 1, 124 वन जो 124, minus into minus, plus 12, 7 जा, 84, plus 84, इसको plus को sign लिखनी के हमें जरुरत नहीं है, plus को sign नहीं लिखना है, minus into minus, plus, अब 63 को 7 से multiply करना है, तो 73 जा, 21, बॉरो 2, 76 जा, 42, plus 2, 44, और minus into minus, plus sign, plus sign लिखनी की जरुरत नहीं है, minus into plus, minus, 57 जा, 105, तो plus into minus, minus, तो ऐसे अंसर आएंगे, अब यह और कुछ, आप गर में एग्जांपल स्वाल कर सकते हैं, करिए, मतलब, जो यह डाउट है, plus और minus के, वो क्लियर होना बहुत जरूर इसी क्लास में, क्योंकि आगे इनका confusion नहीं होना चाहिए, तब सब जो हो, आसान लगेगा, multiplication के rule, multiply को अलग रखना है, addition, subtraction के लिए, addition, subtraction, अलग रखना है, अब multiplication, sign का कब करना है, number के साथ करना है, और एक, दो, तिन जगह हैं, जहां पे हमें, sign का multiplication करना होता है, कि देखि सबस् sut, three, minus, minus eight अगया, तोब यहांपे मैनस, मैनस, दोनों sign एक साथ आगए, यहांपे plus, minus, यांफिर minus, minus, यांफिर minus, plus, या प्लस, या प्लस, प्लस, ऐसे आजाय हैं, तो इन दोनों का multiplication करना है, तो three minus, into minus, plus, और एक ही sign लिकेना है, और eight, दो sign एक साथ आगए, तो हमें, मुल्टिप्लिकेशन करना होता है यहाँ पे मुल्टिप्लाइ करो साइन का और फिर अंसर जो है ओल को तो ठीक है अब इस वीडियो में इतना ही आगे हम डिविजन के लिए रूल्स लेंगे डिविजन के रूल्स भी सेम ऐसी हैं तो वो हम आगे के वीडियो में लेंगे तेंक्यू